कि आप सबी का सौगत अरब आपको सीधा ले चलते हैं राजस्तान के ज्वयापूर जहां बीजेपी मुख्याले में पीजेपी प्रदेश अध्यक श्रीपी जोशी प्रेस से मुखातिब हो रहे हैं एक माह भी नहीं बीता और उन्होंने लगातार प्रदेश की हित के लिए विख सिट कर्दिसीर कर्दिस्ट राजस्तान सौष्ध राजस्तान सम्रद्र राजस्तान सशक्त राजस्तान इस दिशा में एक नहीं अनेक कदम उठाते हुए, कई नेड़े लिये हैं, मैं सबसे पहले मानी मुख्यमंद्री जी का अभार प्रकट करता हूं कि कली उन्होंने एक दोशना की प्रुदीश की हिंद में, कि जनता की राय के आधार पर जो संकल्प पत्र भारती जनता पाटी ने बनाया उसको संकल्प मानते हुए उन्होंने साड़े चार सो रुपए में गेज का सिलंडर मिले, इसके लिए एक जनवरी से उनको मिलने की सारी विवस्ता सूर में शिर्ट की, इसके लिए में पूरे प्रदेश की माताव बहनों की ओर से मानी मुख्यमंत्री जी का अभार पुजट करता हूं। और ये एक सामानी बात नहीं है, आधनी मोदी जी ने 2014 में पृधानमत्री बनने के बाद, एक समय का बोजन बनाते समय, चार सो सिक्रेट पीने के बराबर कुछ दुए से नुकसान फेपड़ों को होता था, परियावरन को नुकसा होता था, उन्हें सारी समश्याओं का समाधान करते वे देश में पहली बार, आजादी से लेकर अब तक जितने गेस के कनेक्शन नहीं होंगे, उससे ज़्यादा मोदी जी के इस कालखंड में उससे ज़्यादा गेस के कनेक्शन मिले ही, और एक गरीब के गर में भी बारिश के दिनों में चुले में गर में पानी बर जाता था, कई समश्याओं आती थी, गीली लकडियों में कैसे बोजन बनाएं, लेकिन आज इंदुला के कनेक्शन के क अच्छे से अपने परिवार का निर्वन कर सकते हैं, मैं राजस्तान की सरकार का परदेश की यसोची प्रदानमत्री आधनी मोदी जी और हमारे लोगपुरी मुख्यमत्री मानी वजनलाजी का अभार प्रकेट करता हूं, यह उन्होंने इस दिशा में कदम उठाया, और इ प्रतिवर्ष राजस्तान की सरकार पर आएगा, अंतर इस बात का है कि एक तरफ वो सरकारती तो कालकर्ण के पांच वर्ष के लिए चुनी गई लेकिन अंतिम पांच बहिने के लिए जनता के लिए उन्होंने यूजनाय शुरू की लेकिन दूसरी तरह वो सरकार है जो दी इस दिशा में काम करना शुरू कर दिया, राजस्तान में सित्र लाग से अधिक मैलाओं को, उजुला के इस योजना का लाग मिला है, निश्चित रुप से इस योजना से, उनको एक बहुत बड़ा संबल मिलेगा, मुक्य मंत्री जी ने भारती जन्ता पाजिनेक बोशा पत्र में इस पस कहा था कि पेपर लिक जिन लोगों ने भी किया है, जो भी इसके पीछे थे, चाहे कितने ही बड़े कितने ही प्रभावशाली व्यक्ति हों, जिनोंने राजस्तान के युवाओं के भविशिके साथ खि दिया, और SIT के गठा के बाद, SIT ने इस दिशा में अपनी कारवाई को तिवर कर दिया और मैं सोचता हूं, जो भी लोग हैं, चाहे कितने ही प्रभावशाली हों, जिनोंने राजस्तान के युवाओं के भविश के साथ खिलवार किया, ऐसे लोगों के किलाव सक्त कारवा हो, इस दिशा में मानी मुख्यमंत्री जी ने कदम उठाया है, पिछली सरकार में अपराद का तानव पुरे प्रदेश में था, और मुख्यमंत्री जी नहीं, जो संग्ठित अपराद है, गैंग वोर्ड, इसकी रोख्थाम के लिए एंटी गेंग्स्टर टाक्सपोर्ग बनाई और एक एडिशी दिनेश एमेंजी के नेदरत में इसका गठाव करके इस प्रकार के अपराद और अपरादियों पर, क्योंकि पिछले पांच वर्ष में सता के लोगों के सेलक्षन के कारव राजस्तान में अपराद शरम पर प देखी है, लेकिन अब ये टास्पोर्ग चाहे अपरादी कोई हो, अपरादी के पीछे बड़ा किसी का भी हाथ हो, लेकिन ऐसे अपरादियों को ढूंड कर उनको सजा दिलाना, इसके लिए अपनी एक मंशा जाहिर कर दिया और इस दिशा में इस टास्पोर्ग से काम करना शुरू कर दिया, ERCP को लेकर सिर्फ वादे, नारे और गोश्राय अभी तक राजस्तान की जनता ने देखी थी, लेकिन मोदी जी की सरकार में और यहां डबल इंजन की सरकार बनने के बाद, कल दिल्ली में राजस्तान और मध्यप्रदेश के अधिकारियों की एक बात बु शुरू को इस दिशा में एक बहुत बड़ा संबल मिलेगा, इस दिशा में कल एक महत्पूर बैठक होगी जल्दी ही, कुछ इक्षट्र के लोगों को एक संधीमी मिलेगी, एक बहुत बड़ा काम होगा, ऐसा मैं सोचता हूँ, इसके लिए मैं मुख्यमंत्री जी का और प संकल्प जात्रा, आधनी प्रधानमंद्री जी नरंद्र मोदी जी के नैतरुत में, वो काम जो देश कई वर्षों से इंतजार कर रहा था, आजादी के इतने वर्षों के बार भी कई लोगों को रहने का पका मकार नहीं मिला, बैंक में घाता नहीं, उजला का कनेक्षन नह स्वास की कोई गैरंटी नहीं, ऐसे अनेक काम, जिनकी तुलना देश की जबता साथ वर्ष बना, साड़े नो वर्ष करती है, उनने साथ वर्षों भी जाला काम इन साड़े नो वर्षों में हुआ, तो मोदी जी की गैरंटी वाली गाड़ी, पूरे देश भर में, इविक् प्यात्रा के शिरू में एक लाग तीन अजार से अधी किसान क्रेडिट कार्ड का